hey guys how are you all मेरा ना मेरा मंदीब सिंग स्वागत है आपका में चैनल EFLM के अंदर और और guys खुश कबर है आप लोगों के लिए basically यह बात जो मैं आपको बता रहा हूँ इसको साल हो गया हुए हुए लेकिन अभी तक कुछ बच्चों को पता है कुछ बच्चों को बात नहीं पता क्योंकि इतना प्रमोशन इसका और Facebook वगारा पर तो हुआ इससे की ब्रैंड पर इससे भी हुआ था लेकिन एस सच इतना कोई website वगारा पर नहीं है लेकिन आप को आप गूगल पर सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा ICSI का टायाप हुआ हुआ है Memorand Memorandum of Understanding Signed between ICSI and Lovely Professional University जैसे मैंने इगनु वाली वीडियो मन आई थी तो Lovely Professional University और ICSI का आपस में टायाप हुआ हुआ है जिसके अंदर क्या कहा गया है कि अगर कोई बंदा Qualified CS है तो then it is equivalent to PhD oh equivalent to post graduation आप सीधा post graduate माने जाओगे और direct आप भले आपने MBA नहीं करी B.com, M.com, M.com नहीं करी ICSI की degree is equivalent to post graduate degree और सीधा आपको directly admission ले सकते हो आप PhD के अंदर जनरली क्या होता है, PhD admission लेने के लिए आप post graduate होना जरूरी है, पहले आप B.com करो then M.com करो या आप B.com करो MBA करो उसके बाद आप PSG admission लेते हो, लेकिन यहाँ पे आपको फायदा क्या है, आपने CS ही करी है, आपने उसके लावा B.com, M.com कुछ नहीं करी है, B.com करी है, M.com नही सब्सक्राइब करें, तो उन लोगों के लिए रास्ता खुल गया, इसके इलावा एक, इन्होंने ICSI और LPU ने लवली प्रफेशनल इनिवस्टी ने एक टायप और, लवली प्रफेशनल इनिवस्टी आप सब को बता है कि पुझाब की बहुत बड़ी इनिवस्टी है, इसक जब देखोगे आप सिर्फ कुछ नहीं करना, आप गूगल के ऊपर लिखो, ICSI और लवली प्रफेशनल इनिवस्टी, MOU, MOU लिख दो के लिए लवली प्रफेशनल इनिवस्टी, MOU, आपको एक पूरा पेज मिल जाएगा, जो उनका साइन हुआ है, उनकी पूरी जब बात सब्सक्राइब करते हैं, और दूसरा जो वो निकाला है, उनकी ड्रेक्टली बच्चा, आफ्टर ग्रेजुएशन, साथ में अगर ग्रेजुशन कर रखे, साथ में CS कर लिए, या कुछ बच्चा ऐसे जोनों आप ग्रेजुशन वागरा जोईन ही निकारी थी, खाली CS कर र खाली, थैंक्स अलोट बबाए